हाई, आज मैं आपके लिए फोर स्टेशन सर्कीट ट्रेनिंग का एक वर्काउट सेशन लेका आया हूँ सर्कीट ट्रेनिंग इंप्रोब्स स्ट्रेंथ एंडूरेंस और अल्सो हेल्स इन फैट लॉस प्रोसेस हमेशा वर्काउट के शुरुवाद में आपको वर्म अप करना चाहिए क्योंकि वर्म अप इंप्रोब्स रेंज अब मोशन, प्रोमोट फैट लॉस एंड रिदूस चांसेस और आज के वर्काउट में हम पर्फॉर्म करेंगे रेगुलर पुश उप्स, लॉंग सिटिंग अल्टरनेट डंबल शोल्डर प्रेस, पावर ट्विस्टर चेस्ट विद रिवर्स और वाइट ग्रिप बर पुश उप विद इच एक्सरसाइस 10 रेपिटिशंस लेट स स्टार्ट नीचे जाते बक्त सांस को छोड़ना है और उपर आते बक्त सांस को लेना है धीरे धीरे से वोमेंस कें पर्फॉर्म विद नी सपोर्ट पुश उप्स गेट्वरी पर नेक्स इस लॉंग सिटिंग अल्टरनेट डंबल शोल्डर प्रेस फिप यह ब क्ज़िए ब लाइन विद बेस वाल प्रेसिंग बबल अब now change and get ready for power twister chest जब आप power twister को अपने chest के सामने squeeze करेंगे आपको breathe को छोड़ना है करेंटा रफस्तकों ना अपनेश == औ्क सामने हो खुटिये अ उसके तुटिये यश्सान यशीर माननी अ तुटिये खुटिये एस मानशा है कि यॉन उकना फ्लिवा है रवीले यठके करेंगेающкими now get ready for last exercise wide grip or push-up abdomen को tight रखना है back और neck को straight रखना है body के साथ और धीरे धीरे नीचे जाते वक्त chest muscle पे focus करते हुए breathe को छोड़ना है और उपर आते वक्त धीरे धीरे breathe को लेना है now we have completed one set अब 45 seconds से one minute का active race लेना है जिसमें हम हलका stretching करेंगे जो beginners है वो इस video को pause करके यहां पर अपने जरूरत के हिसाब से race ले सकते हैं अगला set सुरू करने से पहले और हमेशा ध्यान रखना end of the workout आपको cool down करना है जिससे आपका recovery fast होगा let's do it again good luck आपका? झाल